आलू के किसान भाइयों के लिए आज इस वीडियो में दो मैं ऐसे सीक्रेट बताने वाला हूँ जिसके बारे में चर्चा तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन इसका असली सच कोई नहीं बताता है। पहली बात किसान भाइयों ये है कि डंप के बारे में आपने बहुत लोगों से सुना होगा कि डंप का आलू, डंप का आलू, लेकिन डंप का आलू काफ़ी टाइम पहले बिक जाना चाहिए था, लेकिन कुछ लोगों के पास आज भी जो डंप का आलू बचा है, दो चार परसेंट लोगों के पास, वो उस आलू को क्यों नहीं बेच रहे हैं? सबसे मेन बात यह है कि उस आलू को वो क्यों नहीं बेच रहे हैं और डंप वाले आलू से मंडियों में क्या फ़र्क पड़ता है, कुछ फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है? तो असली बात तो यही है कि डंप का आलू इतना लेट तक रोका क्यों जा रहा है? टेम्परेचर हाई है, सब कुछ मतलब परेशानी है, फिर भी वो डंप क्यों नहीं बेच रहे हैं, इसके बारे में बताऊंगा। दूसरी बात, आलू में आने वाले टाइम में ऐसा क्यों लग रहा है कि दस बीस रुपए का उछाल आ सकता है? कारण क्या क्या बनना है इस चीज़ के, किसान आलू क्यों नहीं बेच रहे हैं, ये भी एक ज़रूरी बात है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आलू के भाव के बारे में बताऊंगा। तो किसान भाइयों, Real Farmer Education चैनल में आपका स्वागत है, मैं विकास गौड़। तो सबसे पहले सीक्रेट किसान भाइयों डंप वाले आलू के बारे में जानते हैं। तो देखिए, इस समय डंप का आलू आप देख रहे हो, दो चार लोगों के पास आज भी डंप बचा है, जबकि डंप तो बहुत पहले खत्म हो जाना चाहिए था। तो पहली बात तो यह है कि हाईवे डंप लोगों के पास नहीं है, डंप जो बचा है वो बचा है चिप्सोना आलू का। अब चिप्सोना आलू का जो डंप बचा है वो अब तक क्यों बचा रखा है इन्होंने और इसको बेच क्यों नहीं रहे? तो देखिए, सबसे पहली बार डंप वाले आलू का रेट चौदह सौ रुपये कुंटल इस समय चल रहा है, डंप वाला आलू का रेट। और जो कोल्ड में आलू बिक रहा है वो बिक रहा है चिप्सोना आलू छः सौ रुपये, साढ़े छः सौ रुपये लास्ट। और डंप वाला आलू बिक रहा है चौदह सौ रुपये, यानी सात सौ रुपये पैकेट, चौदह सौ रुपये कुंटल। अब किसान भाइयों, ये तो बात यहाँ समझ में आती है कि डंप का आलू पचास रुपये तेज बिक रहा है। अब इस आलू को वो बेच क्यों नहीं रहे? क्योंकि जो डंप का आलू होता है इसमें जो पानी होता है उसकी बिल्कुल पानी मर जाता है, इस चीज़ का डंप का आलू का जो पानी होता है वो मर जाता है। इसके बाद ये आलू वेपर पास काफ़ी तेज़ी से होता है और कंपनी के लिए वेपर पास ही आलू चाहिए, चाहे वो एक दो रुपये आपसे तेज ले लेगा कंपनी वाला, लेकिन वेपर पास ही आलू चाहिए। गुजरात का एलआर जो वेपर पास है आजादपुर मंडी में अठारह से बीस रुपये किलो आज भी बिक सकता है अगर आ जाए यहाँ तो। यही बात होती है कि ये जो डंप वाला चिप्सोना आलू है ये भी जो पहले बारह रुपये किलो था वो तेरह हो गया, तेरह के बाद चौदह हो गया। जब इसके पैसे बढ़ते जा रहे हैं तो हो सकता है डंप वाले किसान भाइयों को ऐसा लग रहा है कि ये कहीं अब पंद्रह ना हो जाए, इस वजह से इस चीज़ को वो काफ़ी धीरे धीरे आलू को बेच रहे हैं। लेकिन इस डंप वाले आलू से मंडियों में कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि वो सब आलू कंपनी का ही है और कुछ बड़े-बड़े लोगों के पास ही बचा है, छोटे लोगों ने, सभी लोगों ने डंप बेच दिया है। डंप के आलू से किसी लोगों को घबराने की कोई जरूरत नहीं है। इसका सीक्रेट यही है डंप का, जो लोग डंप नहीं बेच रहे हैं अब तक रोके रखे हैं, वो यही है कि ये वेपर पास आलू अब हो गया है और ये आसानी से चिप्स में पास हो रहा है और इसमें कोई भी दिक्कत आ नहीं रही है। क्योंकि इसमें देखिए, अगर उनके पचास रुपये ज़्यादा हैं हमसे आज, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना तो उनका वजन भी तो कम हो जाता है उन किसान भाइयों का जो डंप वाला है।
उसका वजन भी कम हो जाता है, पचास रुपये एक्स्ट्रा बिक रहा है तो क्या बिक रहा है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस बारे में काफ़ी लोग टेंशन में ना आए या काफ़ी लोग इस बारे में कोई भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब किसान भाइयों बात आती है कोल्ड में इस उछाल के बारे में या क्या हो सकता है, इस ऐसा भी माहौल क्या चल रहा है। तो देखिए सबसे सीक्रेट बात यह है इस चीज़ में कि इस समय टेम्परेचर चल रहा है 40 से 45 डिग्री टेम्परेचर, और इस टेम्परेचर पे कोई भी व्यक्ति आलू खाना ज़्यादा पसंद नहीं करता है। और इसके बावजूद भी फिर भी आलू की जो डिमांड है वो जो पहले थी वही आज बनी हुई है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आलू की डिमांड तो मानना हूं मैं कम है, लेकिन इस समय आलू के जो किसान हैं वो भी आलू ज़्यादा नहीं बेचना पसंद कर रहे हैं। कहने का मतलब यही है कि आज मुझसे ये कहता है कोई कि बोली लगेगी आ जाइए कोल्ड में, तो मैं इतनी गर्मी में जाना ही नहीं चाह रहा हूँ, तो आलू कैसे बेचूंगा। लेकिन काफ़ी लोग कहेंगे इस बात को कि फिर आलू कहाँ से आ रहा है मंडियों में। तो देखिए आलू के इस समय कोल्डों की संख्या इतनी है कि कहीं ना कहीं से एक ना एक गाड़ी जाती रहती है, ठीक है, पहली बात तो ये है। और कुछ मंडियों में जो गाड़ियाँ जानी चाहिए वो उतनी नहीं जा रही हैं, ये भी एक बात सही है। तुम्हारे मुंबई मंडी में गाड़ियों की संख्या साठ गाड़ियों की खपत खपत रहती है, लेकिन गाड़ी जा रही है पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, यही गाड़ी जा रही है, फिर भी आलू का रेट बढ़ के नहीं दे रहा है, तेरह चौदह रुपये किलो पे ही अटका पड़ा है। यही कारण बना हुआ है, डिमांड की कम होने की वजह से ये कारण बना हुआ है। और दूसरी बात, कुछ मंडियों में जो पिछली साल बंगाल बिल्कुल भी आलू नहीं भेज रहा था, आज बंगाल सभी जगह अपना आलू यूपी वालों के साथ में ही भेज रहा है। कहने का मतलब यही है। 2022 में हम बंगाल को आलू दे रहे थे इस समय, अब बंगाल भी हमारे साथ साथ और जगह आलू दे रहा है। तो कहने का मतलब यही है कि पहले उत्तर प्रदेश से आलू ज़्यादा निकल रहा था, लेकिन आज की डेट में बात करें तो उत्तर प्रदेश के साथ साथ हर स्टेट से आलू निकल रहा है, ठीक है। अब देखिए डिमांड आती है तो कुछ भी हो सकता है। आलू है, आलू के बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। आलू तो वो चीज़ है, अभी होने को तो चार दिन में एक हज़ार रुपये पैकेट बिक जाए और होने को दो दिन में ही आलू का रेट दो सौ रुपये पैकेट पे आ जाए। आलू की कोई भी वो नहीं है, लेकिन हमें अपनी समझदारी से काम लेना चाहिए। और हम तो हर भाव में बेच रहे हैं आलू को, हमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारे किसान भाई इस चीज़ में खुद समझदार हैं और हम आपके लिए कुछ सीक्रेट आपको बताते हैं, बताने की कोशिश करते हैं, कहीं डिमांड आती है उसकी बताने की कोशिश करते हैं। तो इस चीज़ से आप जानकारी लेते हुए अपना निर्णय खुद ले सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं इसमें, ठीक है। और किसान भाइयों एक अजीब बात मैंने ये और देख रहा हूँ कि आगरा में बिक रहा है छः सौ रुपये पैकेट सैंतीस सत्तानवे और तुम्हारे सासनी में बिक रहा है पाँच सौ साठ सत्तर रुपये पैकेट सैंतीस सत्तानवे का। तो बताइए अंतर भी ज़्यादा नहीं बचा है, क्योंकि किसान भाइयों मुंबई में जो तुम्हारे आगरा का भी आलू जा रहा है, मुंबई में तुम्हारे सासनी का भी आलू जा रहा है जो शुगर फ्री में। अब किसान भाइयों बात करते हैं हम दिल्ली मंडी की। दिल्ली मंडी में आज एक से दस गाड़ी है, सैंतीस सत्तानवे आलू बिका है किसान भाइयों, वही बिक रहा है सवा पाँच सौ से लेकर पाँच सौ सत्तर रुपये, अस्सी रुपये बढ़िया क्वालिटी का वीआईपी का। चिप्सोना बिका है छः सौ से साढ़े छः सौ रुपये अलीगढ़ का। चौरासी वाला बिका है साढ़े छः सौ से लेकर साढ़े सात सौ रुपये पैकेट। सूर्य बिका है अलीगढ़ का साढ़े छः सौ से साढ़े सात सौ रुपये और चौरासी वाला बिका है साढ़े सात सौ से लेकर साढ़े आठ सौ रुपये चौरासी संभल वाला। और वीआईपी क्वालिटी का सूर्य है जो कि बहुत ही कम मात्रा में बिक रहा है, वो नौ सौ रुपये बिक रहा है, नहीं कोई नौ सौ रुपये के ज़्यादा लॉट नहीं बिक रहे हैं, ठीक है, मतलब पचास सौ पैकेट बिके जाते हैं, उसका ही नाम हो जाता है। अब बात करते हैं पानीपत की। पानीपत मंडी में चिप्सोना आलू साढ़े छः सौ से लेकर छः सौ अस्सी नब्बे रुपये तक बिक रहा है। और सैंतीस सतानवे की बात करूँ, साढ़े साढ़े चार सौ चार सौ अस्सी से लेके और साढ़े पाँच सौ रुपये तक बिका है। सैंतीस सत्तानवे आलू पानीपत मंडी में पुखराज बिका है चार सौ से लेके पाँच सौ रुपये, ये पचास किलो की तौल में बिकता है यहाँ। अब बात करते हैं बाराबंकी के राजेंद्र वन आलू की, कोल्ड आलू की। वो कोल्ड आलू जो राजेंद्र वन है वो बिका है चार सौ अस्सी से लेके पाँच सौ बीस तीस रुपये तक। बस यही रेट चल रहा है पहले वाला। रेट हर जगह एक ही स्तर बने हुए हैं, रेट में कोई भी नहीं है, दस रुपये ऊपर दस रुपये नीचे, बस रेट हर जगह के सिंपल एक ही बने हुए हैं। अब बात करते हैं यहाँ पुणे मंडी की। पुणे मंडी में यूपी का आज बिका है दस से तेरह रुपये किलो, वीआईपी है तो चौदह रुपये किलो। अब इंदौर की बात करते हैं तो इंदौर का आलू बिका है पंद्रह से लेके लगभग अठारह उन्नीस रुपये किलो तक यहाँ पे बिका है, ठीक है, वहाँ पे पास आलू होगा ये हंड्रेड परसेंट। और अब बात करते हैं मुंबई की। मुंबई का किसान भाइयों जो आलू है वो बिका है ग्यारह से लेकर साढ़े तेरह रुपये किलो, वीआईपी है तो चौदह नहीं साढ़े तेरह रुपये किलो के ज़्यादातर सौदे हुए हैं। इंदौर की बात करते हैं चौदह से लेकर सोलह रुपये किलो और गुजरात का बिका नौ से दस रुपये किलो। अब नासिक की बात करें, आज काफ़ी कम गाड़ी है, ग्यारह गाड़ी हैं और उसमें कुछ तेजी भी दिखी है। ना, नासिक जो तेरह रुपये किलो तक बिका था वो आज साढ़े तेरह चौदह तक बिकी है। अब किसान भाइयों बात करते हैं चेन्नई मंडी की। चेन्नई मंडी में यूपी का बिका है चौदह से लेकर सोलह रुपये किलो और एक्स्ट्रा वीआईपी क्वालिटी है तो वो दस बीस रुपये भी और ऊपर बिक रहा है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ज़्यादातर सौदा सोलह रुपये किलो तक के ही हो रहे हैं। कोलार की बात करें, कोलार का आलू बिका है लगभग छः सौ से लेकर साढ़े आठ सौ रुपये पैकेट। और बेंगलोर की बात करें, बेंगलोर का बिका है यूपी की आज भी उतनी गाड़ी लगभग तीस गाड़ी के करीब पहुंची है, जो कि छह सौ से लेकर साढ़े सात सौ रुपये पैकेट बिका है यहाँ पे। और कोलार का बिका है किसान भाइयों पाँच सौ से लेकर आठ सौ रुपये यहाँ पे पैकेट बिका है। अब जयपुर मंडी की बात कर लेते हैं। जयपुर मंडी में अड़तालीस गाड़ी हैं। जयपुर मंडी में जबकि पचपन साठ गाड़ी आसानी से बिक जाती है, लेकिन अड़तालीस गाड़ी पे भी रेट आठ से लेकर ग्यारह रुपये किलो यहाँ बिक रहा है। और अलवर मंडी की बात करें, आठ से लेकर साढ़े दस रुपये किलो बिक रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब किसान भाइयों मैसूर मंडी की बात कर लेते हैं, चौदह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपये कुंटल यहाँ बिक रहा है। सात गाड़ी आज उत्तर प्रदेश आगरा से पहुंची है और चौदह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपये कुंटल यहाँ पर बिक रहा है। तो ये है किसान भाइयों आज के आलू के भाव। भाव की अगर बात करूं तो भाव अब जानने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि भाव तो ज़्यादातर एक ही रेट बने हुए हैं लगातार, कुछ नहीं है, कभी पचास पैसे ऊपर कभी पचास पैसे नीचे, यानी एक किलो में, ठीक है, यानी कुंटल में पचास रुपये ऊपर पचास रुपये नीचे, कभी साढ़े तेरह सौ रुपये कुंटल कभी चौदह सौ रुपये कुंटल, बस यही ऐसे हो रहा है, यही भाव चल रहा है, इसमें अभी कोई ज़्यादा फेरबदल नहीं देखा जा रहा है। और बाकी सभी किसान भाई हमारे खुद समझदार हैं, वो अपने आप खुद निर्णय सही ले रहे हैं, उनका आलू है वो अपने हिसाब से आलू को बेच रहे हैं। और अगर किसान भाई आलू नहीं बेच रहे हैं तो मंडी में कैसे जा रहा है, सीधी सी बात यह है कि किसान आलू तो बेच रहे हैं। तो किसान भाइयों वीडियो देखने के धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार।